So hello and welcome. तो आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का इंग्लिश का चैप्टर नंबर फर्स्ट का रीडिंग सी सेक्शन का सेकंड वीडियो, ठीक है। तो हमारा रीडिंग सी सेक्शन वाला जो टॉपिक है उसका नाम क्या है, सालुमरादा थिमक्का। तो जैसा कि इसके पहले वाले वीडियो में हमने उसका इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था कि जो थिमक्का है कैसे बचपन में जो है क्या करते थे, पढ़ाई नहीं की, फिर खदान में काम करते थे, फिर एक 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 लड़के से इसका शादी हो गया, फिर इनके बच्चे नहीं हुए तो उन्होंने पेड़ लगाना चालू किया। ये सब जो है हम लोग लास्ट वीडियो में डिस्कस जो है कर लिए थे, ठीक है। और उनका पेड़ लगाने का ये जो उन्होंने जो शुरुआत किया था तीस चालीस पचास साल पहले, उसका देखभाल अब कर्नाटक का गवर्नमेंट जो है करने लगा है, ये हम लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा था। अब आगे बढ़ते हैं उसी में। Thimmakka was referred to as a Saalumarada Thimmakka after her work got popular among the people. अब यहां पर देखो क्या है, रिफर्ड। रिफर्ड का मतलब होता है हवाला, ठीक है। रिफर्ड का मतलब क्या होता है, हवाला। तो देखो थिमक्का जो है क्या हो गया, थिमक्का का कार्य जब लोगों को क्या हुआ पता चला, पॉपुलर मतलब प्रसिद्ध होना, ठीक है। थिमक्का का कार्य जब लोगों के बीच में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध होने लगा तो उसे वहां के लोग जो है सालुमरादा थिमक्का जो है कहने लगे। Saalumarada means a row of tree in Kannada language. अब ये जो सालुमरादा है ये कन्नड़ का एक क्या है, एक वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है, rows of tree. Rows of tree का मतलब ये होता है पेड़ों की पंक्ति, ठीक है। क्योंकि ये पंक्ति में पेड़ों को लगाती थी इसीलिए जो है सालुमरादा कहा जाता है। सालुमरादा कन्नड़ का एक शब्द है जिसका मतलब होता है पेड़ों की पंक्ति। She was given the name to honour, honour मतलब होता है सम्मान, her dedication towards the planting, the sampling and the preserving the environment despite the numerous hardship that she and her husband had to face along way. ठीक है, पॉपुलर मतलब होता है लोकप्रिय, अमंग मतलब होता है लोगों के बीच, मीन्स का मतलब होता है मतलब, डेडिकेशन का मतलब क्या होता है, समर्पण होता है, ठीक है। डेडिकेशन का मतलब क्या होता है, समर्पण होता है, ठीक है। टुवर्ड्स मतलब होता है की ओर, ठीक है। टुवर्ड्स का मतलब क्या होता है, टुवर्ड्स। अब प्रिजर्विंग का मतलब क्या होता है, देखो यहां पर दिया हुआ है आपको प्रिजर्विंग। प्रिजर्विंग का मतलब होता है संरक्षण करना। तो जो सालुमरादा है जब इसका काम लोगों के बीच में फेमस हुआ तो इसको सालुमरादा थिमक्का कहा जाने लगा। उन्हें यह नाम उनके द्वारा पौधों को लगाने और उनका संरक्षण कर पर्यावरण को बचाने के लिए मिला था, ठीक है। उन्हें और उनके पति द्वारा अत्यधिक परेशानियों का सामना करने के बावजूद उन्होंने यह कार्य को जो है किया था, ठीक है। Numerous hardship that she and husband had to face along the way. जब वो पेड़ लगाने जाते थे तो बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा था, तो वो सारे समस्याओं से लड़कर जो है उन्होंने क्या किया था, बहुत ज्यादा अमाउंट में पेड़ लगाया था। इसी के सम्मान में जो है उनको सालुमरादा थिमक्का जो है कहा जाता है।
चलिए अब आप आगे देखते हैं। Other social activities of Thimmakka. Social मतलब होता है सामाजिक, एक्टिविटीज का मतलब होता है क्रियाकलाप। तो एक तो थिमक्का पेड़ लगाई, इसके अलावा भी उसने क्या किया, कुछ और सामाजिक कार्य किए जिसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। SAALUMARADA THIMMAKKA did not stop at the only planting tree. She got involved in various social activities like construction of tank to store rainwater for the annual fair of her village. She has plans of, uh, she has plans of building a hospital in her village and has set up a trust for the purpose. अब देखो, did not stop का मतलब होता है यही नहीं रुकना, ठीक है। ओनली, ओनली मतलब होता है मात्र, प्लांटिंग मतलब लग, पेड़ पौधे लगाना, इन्वॉल्व, इन्वॉल्व का मतलब क्या होता है, देखो सम्मिलित होना, वेरियस मतलब क्या होता है बहुत सारे, सोशल एक्टिविटीज मतलब सामाजिक क्रियाकलाप में, लाइक कंस्ट्रक्शन ऑफ टैंक। अब देखो जो SAALUMARADA THIMMAKKA थी, सिर्फ उसने पेड़ पौधे नहीं लगाए, ठीक है, सिर्फ पेड़ पौधे लगाकर अपना काम को खत्म नहीं किया, इसके अलावा वह जो है और भी जो है अदर सोशल एक्टिविटीज में क्या कर रही थी, पार्टिसिपेट कर रही थी। जैसे जो बरसात का जो पानी होता है, बरसात के पानी को एकत्र करने के लिए उसने क्या किया, टंकी को बनवाया, ठीक है, for the annual fair of the her village. और ये किस लिए बनवाया, जो प्रतिवर्ष गांव के मेले के लिए होता था। मतलब इन्होंने एक पानी, बरसात के पानी को रोकने के लिए, बचाने के लिए क्या किया, इन्होंने जो है एक टंकी बनवाया, और जिस टंकी का उपयोग वहां पर क्या होता था, जब साल में मेला लगता था तो गांव वाले उसका यूज जो है करते थे। She has plans of building a hospital in her village and has set up a trust for the purpose. ठीक है, उन्होंने गांव में अस्पताल बनाने के लिए भवन की योजना को बनाया और इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक न्यास की जो है स्थापना जो है उन्होंने कर दी। ट्रस्ट का मतलब क्या होता है, न्यास होता है। पर्पस का मतलब होता है प्रयोजन। तो इन्होंने क्या किया, एक भवन के निर्माण के लिए जो है ट्रस्ट को जो है क्या किया, गठन भी जो है इन्होंने कर दिया। She is in active crusader, यहाँ पर देखो क्या दिया है, क्रूसेडर। क्रूसेडर का मतलब क्या होता है, किसी अनैतिकता या रोग आदि के विरुद्ध विद्रोह, ठीक है। क्रूसेडर का मतलब क्या होता है, देखो यहाँ पर क्रूसडर है, किसी अनैतिकता या रोग आदि के विरुद्ध विरोध। For spreading the message of afforestation, afforestation का मतलब होता है वृक्षारोपण। हर सिंपल फिलोसॉफी, फिलोसॉफी का मतलब होता है सिद्धांत, of life is that every person on this earth must leave behind some asset. Asset मतलब होता है कुछ लाभ, फॉर ह्यूमैनिटी मतलब मानवता। अब देखो, वह जंगल लगाने के संदेश को बढ़ाने के लिए एक क्रियाशील कार्यकर्ता थी। वो बहुत ज्यादा एक्टिव रहती थी ताकि पेड़ों को क्या किया जा सके, लगाया जा सके करके। उनके जीवन का सामान्य दर्शन यही है कि इस पृथ्वी पर रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति मानवता हेतु को संपत्ति छोड़कर जाए, ठीक है। अगर कोई आदमी मर रहा है जो अभी धरती में जिंदा है, जब वो मरे तो आने वाले पीढ़ियों के लिए क्या करके जाए, कुछ जो है वहां पर जो है आपका मानवता हेतु कुछ संपत्ति छोड़कर जाए। अब संपत्ति का मतलब सिर्फ रुपए पैसे धन संपत्ति नहीं होता है, संपत्ति का मतलब होता है जैसे पेड़ लगाकर जाना, पर्यावरण के संरक्षण के लिए काम करना, जानवरों को बचाना, कुछ इस तरीके का सामाजिक कार्य करके जाए ताकि मरने के बाद भी क्या कर सके, लोग उनको याद रखें। ये उनका क्या था, सिंपल सा फिलोसॉफी था।
She still lives in economic crisis and just manages to somehow make a living from the various awards and the monthly pension. अब देखो यहाँ पर स्टिल का मतलब होता है अभी तक, इकोनॉमिक क्राइसिस का मतलब होता है आर्थिक परेशानी, मैनेज मतलब होता है प्रबंध, समहाउ मतलब किसी भी तरीके से, ठीक है। अब देखो अभी तक मतलब वो जो थिमक्का थी वह अभी तक आर्थिक परेशानियों से क्या हो रही थी, जूझ रही थी। किसी तरह अपने विभिन्न पुरस्कारों और मासिक पेंशन से लेकर अपनी आजीविका को क्या कर रही थी, वो चला रही थी। इनके पास इनकम का कोई सोर्स तो नहीं था, इनका काम क्या था, पेड़ लगाना, तो पूरा दिन पेड़ लगाना, देखभाल करना, ऐसे ही उनका जिंदगी निकल जा रहा था। तो इसी कारण से ये आर्थिक तंगी से जो है क्या हो रही थी, जूझ रही थी। तो इनको जो भी सम्मान मिला हुआ था राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, उसमें जो पैसा मिला हुआ था, इसके अलावा इनको जो पेंशन मिलता था, उसी से इनका दिनचर्या जो है क्या होता था, चलता था। But this has never manage to kill her spirit. Spirit का मतलब ये होता है उत्साह, और हर पैशन, पैशन का मतलब होता है किसी चीज को करने का धैर्य। For doing good work for the human kind, human kind का मतलब होता है मानवता के लिए। लेकिन ये सब आर्थिक तंगी के बावजूद भी जो है वो जो है कभी हार नहीं मानी, बल्कि मानव जाति के अच्छे कार्यों को करने के लिए और उत्साह और लालसा से जो है क्या करती रही, काम को जो है करती रही। कई लोग क्या होता है कि पैसा नहीं है करके जो है काम को छोड़ देते हैं शुरू करके, लेकिन ये उनमें से नहीं थी। ये कैसी थी, इनको आर्थिक तंगी से खुद ही जूझ रही थी, इनके पास पैसा नहीं थे, लेकिन फिर भी जो है ये क्या कर रही थी, समाज के लोगों के भले के लिए जो है काम कर रही थी। तो कि इनका सिंपल सा फिलोसॉफी क्या था कि जब मैं मर के जाऊं या कोई भी इंसान जब मरे तो वो क्या करे, आने वाले पीढ़ी के लिए जो है कुछ संपत्ति जो है छोड़कर जाए, और ये बहुत सारा संपत्ति छोड़कर जाने वाली है, ठीक है। <clears throat> Awards and recognition for Thimmakka. अब अवार्ड का मतलब होता है देखो पुरस्कार, ठीक है, रिकॉग्निशन का मतलब होता है पहचान। तो थिमक्का के लिए पुरस्कार और पहचान उनको क्या-क्या मिला इसके बारे में हम लोग देखते हैं। SAALUMARADA THIMMAKKA is a idol. Idol का मतलब होता है आदर्श, ठीक है, आइडल का मतलब क्या होता है, आदर्श व्यक्ति। ऑफ एवरी एनवायरमेंटलिस्ट मतलब पर्यावरणविद। Today she has shown the world how one illiterate, illiterate मतलब असाक्षर, अनपढ़, woman can make a huge difference to the society through her hard work and patience. Hard work मतलब बहुत मेहनत करके, पेशेंस का मतलब ये होता है धैर्य होता है, ठीक है। तो SAALUMARADA THIMMAKKA आज जो है सभी पर्यावरण के संबंधित जो काम करने वाले लोग हैं उनके लिए जो है क्या हो गई हैं, एक सम्मानित महिला जो है बन गई है, ठीक है। उन्होंने पूरे विश्व को यह दिखाया कि किस तरीके से एक अनपढ़ महिला जो है क्या करती है, अपने कठोर परिश्रम से और धैर्य से समाज में कितना सारा परिवर्तन जो है ला सकती है, ठीक है। उसी तरीके से आप भी ला सकते हो, बस आपके अंदर में करने की इच्छा जो है होनी चाहिए। कहते हैं कि नहीं, जहां चाह है वही क्या है, राह है करके। तो ये देखो स्कूल भी नहीं गई थी, फिर भी इनको इतने सारे अवार्ड मिले, इतने सारे पुरस्कार मिले, इनको इतना सारा इज्जत सम्मान मिला, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि आप पढ़ लिख कर ही ये सब चीज कमा सकते हो, बस आपके अंदर हार्डवर्क, पेशेंस, कार्य करने की इच्छा जो है होनी चाहिए। आप किसी भी चीज को बड़े आराम से क्या कर सकते हो, अचीव जो है कर सकते हो।
आगे देखते हैं। She has been honoured with titles like one one Mitra, Nisarga Nisarga Ratna, Vriksha Premi and Vriksha Vrikshashree for her uncompromised effort towards the saving the environment. She had been conferred with the several awards and the citation, including National Citizens Award 1995, Honor Certificate from the Women and Child Welfare Department, Government of Karnataka, uh, Visalakshi Award by the Art of Living Organization, and the Certificate of Appreciation from the Indian Institute of Wood Science and the Technology, Bangalore. अब देखो इसके अलावा ऑनर्ड, देखो यहाँ पर आया है ऑनर्ड। ऑनर्ड का मतलब क्या होता है? सम्मान होता है, ठीक है। अनकम्प्रोमाइजिंग, अनकम्प्रोमाइजिंग का मतलब क्या होता है? देखो समझौता नहीं करना, किसी चीज से समझौता नहीं करना। कन्फर्ड मतलब क्या होता है? देखो उपाधि प्रदत्त। कन्फर्ड मतलब क्या होता है? यहाँ पर देखो कन्फर्ड है, कन्फर्ड का मतलब किसी को कोई उपाधि देना। देखो साइटेशन का मतलब क्या होता है? कथन होता है। साइटेशन दिया था कि नहीं? ये देखो साइटेशन, इसका मतलब होता है कथन या बयान। एप्रिसिएशन का मतलब होता है प्रशंसा। तो इनके काम के कारण SAALUMARADA THIMMAKKA को जो है उन्हें वन मित्र कहा जाता था, निसर्ग रत्न कहा जाता था, वृक्ष प्रेमी कहा जाता था, वृक्ष श्री, ये सब नामों से जो है इनको क्या किया गया था? सम्मानित किया गया था, ठीक है। उनके पर्यावरण की रक्षा के लिए बिना किसी से कॉम्प्रोमाइज किए जो है पर्यावरण के प्रति निस्वार्थ भावना के लिए उनको कई सारे पुरस्कार मिले और कई सारे जो है उनको अवार्ड भी जो है उनको मिले हैं, ठीक है। अब देखो जैसे कि उन्नीस सौ पंचानवे में उनको क्या मिला था? ना, राष्ट्रीय नागरिक पुरस्कार जो है उनको मिला था, नेशनल सिटीजन अवार्ड मिला था। इसके अलावा जो है जो, जो वहां की जो है क्या बोलते हैं कर्नाटक का जो women and child welfare department है कर्नाटका के, उन्होंने भी जो इनको क्या किया था, पुरस्कार दिया था। कर्नाटक सरकार द्वारा इनको प्रशस्ति पत्र दिया था। आर्ट ऑफ लिविंग जो एक संस्था है इनके द्वारा जो इनको पुरस्कार दिया गया था। Indian Institute of Wood Science of Technology Bangalore द्वारा भी इनको प्रशस्ति प्रमाण पत्र जो है दिया हुआ है, ठीक है। तो बहुत सारा इनको पुरस्कार जो है मिला है इनके काम के कारण, क्योंकि ये बहुत अच्छा काम करके गई हैं। पढ़े लिखे नहीं होने के बाद भी जो है पूरे लोगों के लिए जो है एक मिसाल बनकर जो है वो काम जो है करी है, ठीक है। तो यहाँ तक आप हमारा चैप्टर जो है खत्म होता है, मिलते हैं अगले वीडियो में। अच्छा, ये जो पूरी स्टोरी है ये कहाँ से लिया गया है? The times of India में ये आर्टिकल छपा था 12 जनवरी 2015 को, माधुर के द्वारा जो है छपा था। तो इन्हीं से जो है ये इसको उठाया गया है ताकि आप लोगों के बीच में एनवायरमेंट से रिलेटेड आपको जो है क्या किया जा सके, अवेयर किया जा सके और आपको भी मोटिवेट कर सके कि किस तरीके से जिन्होंने एक, एक महिला ने पूरे, पूरे राज्य के लिए जो है, पूरे वर्ल्ड के लिए जो है एक मिसाल कायम कर दी, उसी तरीके से जो है आप भी क्या करें, कुछ इस तरीके से काम करें कि आपको भी आगे रिकॉग्निशन मिले, पूरी दुनिया के लोगों आपको जाने, ठीक है। इसी पर्पज से आपको इसको जोड़ा गया था। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।